बिस्मिल्ला रुप्मान रहीम, असलाम अलेकुम, आज हम स्ट्रीट स्टाइल चना मसाला बनाने जा रहे हैं, यह बहुत ही मसेदार बनते हैं, तो आएए देखते हैं इसके लिए क्या इंग्वेडियंट्स रेकॉाइड हैं हाफ टीस्पून हमने जीरा ले लिया है, हाफ टीस्पून हमारे पास गरम मसाला है, वन टेबल स्पून अद्रक लेसन का पेस्ट है, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया है, नमक हस्पे जाइका है, हाफ टीस्पून लाल मिर्च पोडर है, अद्रक और धनिया एंड में गार जैसे भी चने बॉइल कर सकते हैं तो आई ये शुरू करते हैं अब एक पैन में हम अनियन आड़ कर लेंगे और साथ में हम इसमें कुकिंग ओयल आड़ करेंगे इसको हलका सा गोल्डन बाउन होने तक हम फ्राइ कर लेंगे प्यास थोड़ा सा गोल्डन होना शुरू हो गया है शर्मा चिलाते रहें ताके प्यास जल ना जाए प्यास गोल्डन डाउन हो गया है अब हम इसमें अदर क्लेसन का पेस्ट एड़ कर देंगे और इसको भून लेंगे अब्यक्लाइटन का पेस्ट भूनते हुए साथ में हम इसमें वीरा एड़ कर देंगे और खुटा हुआ धनिया एड़ कर देंगे और इनको भी इचिए साथ हलका सा भून लेंगे साथ में इसमें कटेंग वे टमाटर और हल नीचे वहाइट कर देंगे क्लेम को आपने लोस और मीडियम के तरहां में रखना है कि अगर आप क्लेम बहुत जादा रखेंगे तो मसाला जल जाएगा समच इसमें मतवाटर ही लाते रहें ताकि सारी चीज़ें जो है वह अच्छी तरह से मिक्स हो जाए अब इसमें हम लाल मिश पोडर डाल देंगे और नमक डालेंगे और वन टीज़्पून हल्दी एड कर दें इसमें अब इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर लें अब इसमें वन फोड़ का पानी एड कर दें ताकि सारा मसाला जो है वह अच्छी तरह से यद्जान हो जाए अब प्लेन दिल्कु फ्लो कर दें और इसको 5 मिनिट के लिए लिट से कवर कर दें ताके सारा मसाला जो है वो अच्छी तरह से हज़ान हो जाए अब मैं इसमें चने एड़ कर दूँगी इंका पानी ब्रेंग कर दिया था और इनको भी मसाले साथ भून लें चने बून लेने के बाद उसमें अब लाज पानी एड़ कर दें और इसको 5 मिनिट के लिए लिट से कवर कर दें कर दें और यह स्ट्रीट स्टाइल चना मसाला त्यार होने के करीब हैं चने बड़ अच्छे टेंडर होगे हैं इसके उपर अब हम थोड़ा सा जरा मसाला एड़ कर देंगे और थोड़ा सा घनिया और कटीवी लद्रक एड़ कर देंगे तो यह स्ट्रीट स्टाइल चना मसाला की फाइनल प्रिजेंटेशन है बहुत ही मज़दार यह डिश्पंदी है आप जरूर ही ट्राय करिएगा और अपने फीड़बेक से मुझे जरूर अगा करिएगा मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल को सबस्क्राइब करें अगली वीडियो तक मुझे अजास्त दें अलाहाफेज